Hello and welcome dear student. आज हम लोग प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच के प्रश्न नंबर दो का दूसरा प्रश्न को हल करेंगे, ठीक है? तो देखिए, प्रश्न है के के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है। के के किस मान के लिए, के का मान वो बताना है, वह कोई एक मान बताना है जिससे निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म के कोई हल नहीं। देखिए दो रैखिक समीकरणों के युग्म है, three x plus y equal one है, दूसरा है ब्रैकेट में टू के माइनस वन बाहर x plus k minus one बाहर y equal to k plus one है, ठीक है। तो इसको आइए हम लोग सॉल्व या हल करते हैं। तो देखिए प्रश्न है दूस तीसरे का, सॉरी तीसरे का दूसरा, ठीक है। तो दिया गया जो समीकरण का युग्म है पहले लिख लेते हैं, ठीक। क्या है, three x plus y equal one, इसको लिख सकते हैं ऐसे, फिर two k minus one x k minus one y two k plus one, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं minus two k plus one equal zero समीकरण दो, ठीक है। तो आइए इसको हल करते हैं हम लोग। आखिर के का कौन सा ऐसा मान है जिसके लिए समीकरण के युग्म का कोई हल नहीं है, ठीक। अब लिख, अब हम लोग यहाँ पर इसका तुलना पहले कराते हैं इससे, a one x b one y c one equal zero, a two x b two y c two equal zero, ठीक है। अच्छा, अब देखिए यहाँ से ए वन कितना है तीन, b one one, c one minus one, a two कितना है two k minus one, b two k minus one, c two minus two k plus one, ठीक है। अच्छा, अब इसमें कहा है कि चूंकि युग्म के युग्म का कोई हल नहीं है, जब कोई हल नहीं है तो हम लोग जानते हैं कि ए वन ए टू का रेशियो या अनुपात बी वन बी टू का सी वन सी टू का ऐसे होगा। ये तो आपस में इक्वल होंगे और लेकिन ये दोनों ही सी वन सी टू के इक्वल नहीं होंगे। तो आइए मान रखते हैं ए वन का कितना है, ए टू कितना है। Three upon two k minus one, three upon two k minus one equal B one B two one upon k minus one, C one C two minus one upon minus two k minus one. ठीक है, तो हमको के का ऐसा मान बताइए जिसके लिए समीकरण, समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं। तो इन दोनों अनुपातों को जो इक्वल ले लेते हैं, three upon two k minus one equal one upon k minus one. ठीक, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए या वज्र गुणन। ठीक है, थ्री का इसके साथ three k minus three, two k minus one, k को एक तरफ और जो अचर है उसको एक तरफ, three k minus two k, three minus one two, ये के हो गया। के का मान आ गया दो। अतः हम लोग कह सकते हैं कि के का मान जो है कि दो है, जिसके लिए जो रैखिक समीकरणों का युग्म दिया है, रैखिक समीकरणों के युग्म का कोई हल नहीं है अगर के इक्वल टू टू रख दिया जाए तो। इस वाले ये जो है शर्त या कंडीशन इसको संतुष्ट करता है के इक्वल टू टू पर। Thank you.